एक इकड़ जमीन में आप 15,000 रूपय खर्चा करता तो जैसे 25,000 रूपय का प्लान का खर्चा होता है और पहला साल में एक इकड़ जमीन से कम से कम दो लाग धायलाग रूपय आसान इसे कमा सकते कि नमस्कर किसन भाईयों आज हम मेरा खुद का जो बड़ा फार्म है अपिल बेर का उस फार्म पर खड़ा है अब हर्वेस्टिंग भी हो रहा है फ्रूट हर्वेस्टिंग हो रहा है सो आज हम अपको देखाएंगे मेरे जो प्लाइंथे लगभग आट ग्यारा मैना हुआ है आज का टाइम में पिछले 2020 का हम मार्च में फेबुरिक का माच का फार्स्ट पहले तक हम लगाया था ये प्लांट लागाने का बाद में आज का डेट में अब देख सकते कितना काफी बड़ीया फ्रूटिंग आर आज का टाइं में हम मेरे हिसाब से किक पेड में कम से कम 25- 30 kg फल मेरे को आसानी से मिल जायागा मेरे इदर अभी तक हर्वेस्टिंग स्रेव स्टार्टिंग हुआ है क्योंकि मेरे इदर सर्दी के हिसाब से फुरूट तुरा लेट में हर्वेस्टिंग हो रहा है बहुत ज़्यादा मौसम खराब होने का बजहाएं से आज हम आपको देखाएंगे आठ नौ मैना का हिसाब से जब इसका फ्लो फ्लोरिंग अया था लगभग साथ मैना में अश्याद इसका फ्लोरिंग आया था सेप्टेमबर में उसका बाद में और तीन-चर मैना को उपर हो गया है उस हिसाब से इसमें फुरूटिंग काफी सबसे ज्यादा फ्रूट आता है और सबसे ज्यादा कलार्फुल होता है कलार भी काफी बढ़िया होता है और फ्रूट का क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा होता है हम इसका पहले का जो वीडियो हम बनाया था उसमें आप लोगों को कॉमपेरिजन देखाया था ग्रेन और आज हम आपको प्रूट करके दिखाएंगे जो कश्मीरी एपल बेर का साथ में ग्रीन एपल बेर का क्या चाहार आप ग्रीन एपल बेर का कॉमपेरिजन करता तो ग्रीन एपल बेर आज से कम से कम 15 सल पहले का व्रैटी है जो आज भी बहुत पॉपुलर है पर कुछ जो मार्केट है, ग्रीन एपल बेर का जो, मार्केट था वह अभी कश्मीर एपल बेर कवर कर लिया है, तो आप इस फूट देख पा रहा है, कितना बड़िया सभी फूट है, अभी मेरा फार्म में लगबग सभी पेड में आइसा ही फूटिंग आप देख पाएंगे, पीछले भी पीछे background में भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा फ्रूटिंग इसमें आया हुआ है और सभी प्लांट में तो हम देखा रहा है उसों भी मेरा खुद का फार्म में करते हैं करकी जो बोल देते हैं ठीक कैंग तो गरिन आप सवाख कास्मिर आपंढेर का है एजव मेरा जो है कश्मीर आपल बेर का देख सकते हैं इसा पूरा हारा कलर का होता है इसमें अब काटेंगे तो इसका अंदर जूस काफी ज्यादा होता है जूसी होता है बहुत ज्यादा पर उतना जूसी यह नहीं होता पर मिठा सब देखता तो दोनों का अंदर इस अब से ज्यादा मिठा होता है सक्कर का तरह मिठा होता है अरे पानी का तरह होता है मिठा बहुत ही काम होता है पर ड्राइव वेदर जो जगा में है जहां पर ड्राइव वेदर होते हैं इसका मार्केटिंग कफी बढ़िया है आज का टाइब में हरियाना पंजब में सभी मेरा जोबी फर्मर ही उपी में वो भी हम सभी को फोन करके पूछते तो लगबग उन लोगों को 25 रूपे 30 रूपे आसानी से मिल जाता है होल सल में और कश्मीरी एपल बेर का लूग देखिए इसका लूग हम पहले सही जो बोलते हैं देखिए एक साइट पूरा रेट कलर होता है एक साइट पीला होता ह एक सो चालीज से एक सो एक सो तीस चालीज ग्राम का बीच में होगा दोनों का अंदर कॉमपेरिजन अब देख सकते हैं लगबग बहुत ज्यादा चोटा बड़ा ऐसा कुछ नहीं होता ग्रीन एपल बेर का साइज में थोड़ा बड़ा होता है जैसे आसी नबबई 100 ग्रा जादा है उसमें इल्ड इसका कॉमपेरिजन में कम है पर वजान का हिसाफ साफ देखता तो एक साल का एक कश्मीर एपल बेर का पेड़ से 25-30 किलो फाल मिल जाएगा फूर्ट पूर्ड इसका फूर्ट का साइट चोटा बड़ा होता है इसका फूर्ट का साइट थोड़ा जादा है कौनसे ब्राइटी प्राइस जादा मिल रहे हैं उस ब्राइटी को उपाहर आपको काम करना पड़ेगा अज का टाइम में पूरा इंडिया भर में हम मर्केटिंग का रिलेटेट जो भी आईडियार है हम आप लोगों को शाथ शीयर कर रहे हैं अज का टाइम में अपिल बेर साथ इंडिया में तो लगबख जीरो का भाव में बीक हरहा है बहुत ही कम बाव में बीक रहा है कश्मीरी अप्ल बेर का भी नए नया मार्केटिंग हो रहा है सो भी जगह में 35-40 रूपीज मिल रहा है महारश्ट्रा साइड में तो इसका भाव लगबग 10-12 रूपे जा रहा है इसका प्राइज जा रहा है वैसे 35-40 का बीच में ओके अभी हम नौट इंडिया में देखते तो यूपी राजस्थान यूपी इधर हरियाना रहा है फिर भी हम इसका साथ कॉम्पेरिजन करता तो मार्केट वहरी करता है दोनों व्राइटी को पर इसका प्राइज 10 रूपे जाता तो इसका कम से कम 35-50 रूपीज आसानी से कश्मीरी बेर का मिल जाएगा ओके सो देखते हैं क्या होता है आज तो फेवरुर्य का च्छ पुदेश जागा में अभी भी 15-20 दिन को उपर जाएगा फूर्ट हर्वेस्टिंग फास्ट हर्वेस्टिंग होने के लिए जब फास्ट हर्वेस्टिंग होगा तब हम आप लोगों को इन्फोर्मेशन दे देंगे कितना क्या जा रहा है अभी जो मेन बात होता है दोनों जो भी आप फार्मिंग करेंगे दोनों फर्म इन्फेस्मेंट बहुत काम है में अपनेन्स बहुत ही काम है पर क्या होता है अधिल बेर का बसी कळा आपको ख्याल ज्यादा रखना पड़ता है आप पकर लिज्ये हापते में एक दिन जा रहा है तो नहीं चलेगा आपको हर तर्वाइज को लाएज आपको देखना पड़ेगा हर पेड में टाइम टू टाइम पानी मिल रहा या नहीं हाध टाइम टू टाइम तरफिपल यह सकते शींगे पर इसमें में खाना होता है पाध को करेंगे ऊतना च्छा फुरूटिंगा को मिलेगा ओके काश्मीरी एपल ब इसको फार्टिगेशन जितना अच्छा करेंगे कम से कम मैंना में एक फार्टिगेशन तो आपको करना ही पड़ेगा तो ही आपको अच्छा-खासा प्रॉफिट आ सकता है इसमें आपको इन्वेस्मेंट मतलब आप पकड़ मान के चली एक एकड़ जैमेन में आप 50,000 रूप आप प्लान के खर्चा होता है और 25-25000 रूप प्लानटिशन का मेंटनेंस का पुरा साल भर का खर्चा होता है इस दोनों खर्चाप कर देंगे तो पहला साल में एक एकड़ जैमिन से कम से कम दो लाग-ध्याग रूपय असान इसे कमा सकते बहुत आसान ही से कमा सकते के तो आपका लगभग वन ट्यम इन्वेसमेंट कातर होता है मतलब आज अप इन्वेसमेंट कर दिया है पहला साल में आपका प्रोफिटा रिटान अाके भी प्रोफिट भी बस jayगा फिर अगली से दूसरी से ढ़ी चुच Famal शहां सहल में जाके में कम सेप дополнit 27 सपस पहल जा अब डिम तक ही देता है उसको ऊपर और नहीं देता है और बी चार पान साल में देता है और इसको उमार रहता है प्रॉब्लेम क्या होता है जितना साथ साल आठ साल का बाद में जाके जब बड़ा बन जाता है तब इसका इसमें से आपको फुरूट का क्वालिटी खराब हो जाता है इसलिए साथ साल आठ साल रखे फिर उसको उखाड के फेक के नया प्लांटिशन करना अच्छा होता है ओके सो अजका वीडियो में यही था अपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए अपका फ्रेंड के साथ क्यूंकि हम हर दीन कम से कम 200-500 को उपर वाइन करते हैं पचाइस साथ सथर जो भी कॉल एकतें कर पथे ज्यादा तर फार्मर कर के थक रहां अच्छा भव नहीं में में रहा है हम जो इन्वेस्मेंट कर रहा है वो भी लॉस में जा रहा है तो आप कुछ हटके कीजिए कुछ नया कीजिए तो ही आपका अच्छा प्रॉफित आएगा कॉंपिटिशन का आज का तायम में मार्केट है कोई भी चीज करेंगे तो उसमें कोंपिटिशन करना पड़ेगा moral किंगें से कं से कं हो जब कोई variety ऐसा कुछ variety के में काम करेंगे जिसके competition कम से कम है तो ही उसमें market अच्छा मिलेगा, marketing अच्छा मिलेगा, अच्छा अपका सरदर्ध, परेशानी कुछ भी नहीं होगा, okay, so एक वीडियो अच्छा लगे तो लाइक किजिए, एक वीडियो देखने के लिए बहुत-ब झाल